Welcome to our YouTube channel online chemistry classes. आज हम लोग क्लास 9 का चैप्टर 1 जो है मैटर इन आवर सराउंडिंग उससे स्टार्ट करने जा रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग डिस्कस किए थे इस चैप्टर में हम लोगों को कौन-कौन सा टॉपिक को पढ़ना है। तो आज हम लोग फाइनली उस चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि सबसे पहले जो व्हाट इज मैटर, मैटर क्या होता है, तो मैटर होता है anything which occupy space and has mass is called matter. Anythings, anythings which occupy space and has mass is called matter. कुछ भी हो सकता है, जैसे पेन, ये जो मार्कर है ये भी एक मैटर है। पेन हो गया, पेंसिल हो गया, बुक हो गया। ज़रूरी नहीं है कि जो हम यहाँ एग्जाम्पल लिखे हैं वही आपको लिखना है। मैटर का डेफिनेशन है anything which occupy space and has mass is called matter. जैसे हम मान लेते हैं मार्कर, ये मार्कर मैटर है क्योंकि इसको कहीं पे, जैसे यहाँ ब्लैक बोर्ड पे रख दिए तो क्या हुआ, ये क्या हुआ, कुछ ना कुछ स्पेस ऑक्यूपाई किया। देखिए इस एरिया को यहाँ से यहाँ तक पूरा स्पेस ऑक्यूपाई किया और इसका कुछ ना कुछ क्या है, मास है, तो क्या है, ये आपका मैटर है। ठीक है, जैसे हम लेते हैं ये देखिए, ये भी आपका मैटर है क्योंकि ये भी कुछ ना कुछ एरिया को क्या कर रहा है, ऑक्यूपाई कर रहा है। ठीक है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है और इसका भी कुछ ना कुछ क्या है, वेट है, तो क्या है, ये क्या है, वेट है, मास है इसका, इसलिए क्या आपका मैटर है। ठीक है, रेन ड्रॉप, ठीक है, वर्षा का जो बूंद होता है ना, जैसे रेन, रेन ड्रॉप, वो भी एक तरह का मैटर है। ठीक है, वो भी जब किसी भी सरफेस पे पड़ेगा तो क्या होगा, कुछ एरिया को कंज्यूम करेगा। ठीक है, उसका भी कुछ ना कुछ मास होगा, तो हम बोल सकते हैं कि रेन ड्रॉप जो है वो भी एक तरह का क्या है, मैटर है। ठीक है, तो सिंपली हम लोग यहाँ लिखे हैं sugar, sand, book, pen, pencil, ETC. ठीक है, और भी कुछ हो सकता है। ठीक है, मैटर एकदम सिंपल सा डेफिनेशन है, anythings which occupy space and has mass is called matter. ठीक है, तो अब देखिए एक बात और, देखिए हम कुछ लिखे हैं नोट में, द थिंग्स, ठीक है, एनी थिंग्स कर, the things like friendship, love, good manner, thoughts, ideas, taste, smell. देखिए कुछ ऐसा चीज है जैसे फ्रेंडशिप हो गया आपका, लव हो गया, गुड मैनर हो गया, थॉट्स हो गया, आइडियाज हो गया, क्या ये सब मैटर है? नहीं, ये सब आपका मैटर नहीं है, क्योंकि ये सब क्या है, नहीं स्पेस ऑक्यूपाई करता है, नहीं इसका कोई मास होता है, इसलिए ये सब आपका मैटर नहीं है। हम बताएँ anythings, anythings which occupy space, ठीक है, anything which occupy space and has mass, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मैटर। लेकिन आपका जो यहाँ देखिए फ्रेंडशिप हो गया, लव हो गया, गुड मैनर हो गया, थॉट्स हो गया, आइडियाज हो गया, टेस्ट हो गया, smell, etc do not occupy space and do not have mass. नहीं, ये सब जितना भी चीज़ है ये नहीं स्पेस को ऑक्यूपाई करता है, नहीं इसका कोई मास होता है, इसलिए hence it is not considered as matter, इसलिए इसको हम लोग मैटर कंसिडर्ड नहीं करते हैं। ठीक है, यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। कोई भी अगर आपसे पूछे कि what is matter, तो आपको बोलना है anything which occupy space and has mass, which occupy space and has mass is called matter. ठीक है, अब देखिए मैटर का जो क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है, बहुत सारे साइंटिस्ट जो अलग-अलग तरह से किया है। जैसे यहाँ पे देखिए आप, matter can be classified in a number of way. Matter का जो क्लासिफिकेशन है यानी क्लासिफाई किया गया है नंबर ऑफ वे, बहुत सा वे से। देखिए पहला, पहले का बहुत मतलब ancient, ancient Indian philosopher said that all the matter, यानी मैटर को बोलते हैं पदार्थ, ठीक है, India, ancient Indian philosopher said that all the matter, ठीक है, वो मैटर क्या हो, लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, was made up five basic element, वो पांच, फाइव बेसिक एलिमेंट से बना हुआ है, ठीक है, जिसको बोलते हैं पंच तत्व, air, earth, fire, sky and water. यानी इसका हिंदी हो गया एयर का वायु, पृथ्वी, अग्नि, आकाश एंड जल। पहले के समय में एंशियंट टाइम का जो, जो साइंटिस्ट था जिसे इंडियन फिलोसफी, उसने कहा था कि मैटर जो है चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, ठीक है, वो पांच ही बेसिक एलिमेंट से बना हुआ है, was made up five basic element, ठीक है, जो क्या है, वायु, पृथ्वी, अग्नि, आकाश, जल। बट अभी मॉडर्न टाइम में क्या है, यहाँ लिखा हुआ है modern day scientist classify matter in two way. अभी के समय में मॉडर्न टाइम में मैटर को जो क्लासीफाई किया गया है दो तरह से, एक लिखा हुआ on the basics of its physical property, दूसरा on the basics of its chemical property. ठीक है, आप लोगों को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, बहुत आसान है। ठीक है, anything which occupy space and has mass is called matter. Matter को अभी हमको स्टडी इसके बारे में पकड़ना है कि modern day scientist classify matter in two way, on the basis of physical property और in the basis of chemical property. अब हम लोग इसको इरेज करते हैं और हम आपको बताते हैं कि फिजिकल प्रॉपर्टी के आधार पे मैटर को किस तरह से क्लासिफाई करते हैं और केमिकल प्रॉपर्टी के आधार पे मैटर को किस तरह से क्लासिफाई करते हैं। अगर आपको कुछ लिखना है तो आप लिखिए इसको, या तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। रोकिए ले। देखिए आप लोग मॉडर्न कंसेप्ट के अकॉर्डिंग मैटर को दो भाग में डिवाइड किया गया है, on the basics of physical properties और on the basics of chemical properties. ठीक है, आपको इसी को पढ़ना है। ठीक है, matter can be classified into two way, on the basis of physical property and on the basis of chemical property. ठीक है, फिजिकल प्रॉपर्टी को फर्दर थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। और केमिकल प्रॉपर्टी में को फर्दर दो भाग में डिवाइड किया गया है, एक होता है प्योर सब्सटेंस, दूसरा क्या है आपका मिक्सर। ठीक है, तो प्योर सब्सटेंस को फर्दर दो भाग में डिवाइड किया गया है, एलिमेंट और कंपाउंड में, और मिक्सर को दो भाग में डिवाइड किया गया, एक होमोजेनियस मिक्सचर और दूसरा क्या है हेट्रोजेनियस मिक्सचर। आप लोग को याद हो गया होगा, matter can be classified into two way, on the basis of physical properties and on the basis of chemical property. Physical property के बेसिस पे हम लोगों को सॉलिड, लिक्विड, गैस के बारे में पढ़ना है और केमिकल प्रॉपर्टी के आधार पे हम लोग प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर के बारे में पढ़ेंगे। अब प्योर सब्सटेंस को फर्दर दो भाग में डिवाइड किया गया है, एक एलिमेंट हो गया और दूसरा क्या हो गया, कंपाउंड हो गया। मिक्सचर को भी दो भाग में डिवाइड किया गया, एक होता है होमोजेनियस मिक्सचर, दूसरा क्या होता है हेट्रोजेनियस मिक्सचर। ठीक है, हम एक एक करके एक्सप्लेन करते हैं। तो सॉलिड, सॉलिड तो आप जानते हैं, solid have definite shape and definite volume. ठीक है, सॉलिड का शेप भी फिक्स होता है और वॉल्यूम भी फिक्स होता है। लिक्विड में क्या होता है, शेप तो फिक्स होता नहीं है, लेकिन क्या होता है, इसका वॉल्यूम फिक्स होता है। ठीक है, आप जिस, जिस कंटेनर में लिक्विड को डालिएगा वो उस कंटेनर का शेप ले लेगा। गैस में क्या होता है, नहीं फिक्स इसका शेप होता है, नहीं फिक्स क्या होता है इसका वॉल्यूम होता है। एक बात और, सॉलिड में जो है आपका जो पार्टिकल जो होता है उसका अरेंजमेंट इस तरह से होता है, एकदम टाइटली पैक्ड होता है। देखिए और लिक्विड में जो पार्टिकल्स होता है थोड़ा थोड़ा क्या होता है, दूर में है। और गैस में क्या होता है, आपका जो पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो इस तरह से होता है। अब देखिए सॉलिड में जो है पार्टिकल्स पार्टिकल्स टाइटली पैक्ड होता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होगा यहाँ पे ज़्यादा होगा, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा। अगर आपसे पूछता है कि सॉलिड में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा क्यों होता है, तो आप बोलिएगा उसका जो पार्टिकल्स होता है वो टाइटली पैक्ड होता है, ठीक है। और इसमें स्पेस क्या होता है, कम होता है। और ये जब भी वाइब्रेट करेगा वो अपने मीन पोजीशन से ही इसको वाइब्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। लिक्विड में क्या होता है, पार्टिकल जो है थोड़ा दूर दूर है, जिसके कारण जो है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है सॉलिड के कंपेयर में इसका कम होगा, ठीक है। इसमें स्पेस क्या होगा, ज़्यादा होगा, किससे, सॉलिड से ज़्यादा होगा, क्योंकि पार्टिकल पार्टिकल दूर है। अगर पार्टिकल्स पार्टिकल्स दूर है तो इसका मतलब क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, इसमें कम होगा, ठीक है। स्पेस क्या होगा, ज़्यादा होगा। गैस का बात करते हैं तो गैस में जो है पार्टिकल्स और दूर दूर है, ठीक है, तो जिसके कारण क्या होता है, इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है नेग्लिजिबल होता है, ना के बराबर होता है, ठीक है। और इसमें स्पेस क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। ये सब चीज़ आपको स्टडी करना है, आगे भी स्टडी करना है, ठीक है। इसके बाद हम आपको बताते हैं केमिकल प्रॉपर्टी के आधार पे। तो केमिकल प्रॉपर्टी के आधार पे इसको जो मैटर को क्लासीफाई किया गया प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर। प्योर सब्सटेंस क्या होता है, that is made up only one kinds of element, जो सिर्फ एक ही तरह का एलिमेंट से बना हो, एक ही तरह का पार्टिकल से बना हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्योर सब्सटेंस। और मिक्सचर, ठीक है, आपको पता है जो दो चीज मिल जाएगा तो मिक्सचर हो जाएगा। एक होता है होमोजेनियस और हेट्रोजीनियस। होमोजेनियस का मतलब क्या होता है, कंप्लीटली मिक्स्ड, जैसे साल्ट सोल्यूशन, शुगर सोल्यूशन, ये सारा क्या होता है आपका होमोजेनियस मिक्सचर। और हेट्रोजीनियस मिक्सचर जैसे हम एग्जांपल ले सकते हैं ऑयल एंड वाटर, ठीक है, वो किसका एग्जांपल हो गया, हेट्रोजीनियस मिक्सचर का, ठीक है। ऐसे आपको ये जो केमिकल प्रॉपर्टी के आधार पे सेकेंड चैप्टर में आपको स्टडी करना है। आपको इस चैप्टर में सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टी के आधार पे ही स्टडी करना है कि सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड क्या होता है, लिक्विड क्या होता है, गैस क्या होता है, इसका प्रॉपर्टी क्या होता है, ये सब के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, आपको स्टडी करना है। और केमिकल प्रॉपर्टी आपको बता दिए हैं कि इसको आपको नेक्स्ट चैप्टर जो है is matter around us pure, वहाँ पे सब चीज़ को और अच्छे और डिटेल से स्टडी करेंगे, ठीक है। और कुछ आपको कुछ चेंजिंग है, जब टेम्परेचर चेंज होता है तो मैटर जो है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भी कन्वर्ट होता है। जैसे देखिए अगर हम लिखते हैं सॉलिड, यहाँ लिखते हैं लिक्विड और यहाँ लिखते हैं आपको गैस, ठीक है। तो एक बात देखिए, यहाँ हम हीट करा रहे हैं, यहाँ पर भी हीट करा रहे हैं, और ये साइन देखिए, इधर से हम कूल कराएँगे, यहाँ पे आप देखिए इसको हम कूल करा रहे हैं। तो आप देखिए कि सॉलिड, ठीक है, सॉलिड को जब हम लोग हीट कराएँगे तो ये लिक्विड बनेगा, ठीक है। When solid change into liquid on heating, that इस प्रोसेस को बोलेंगे मेल्टिंग, ठीक है। अब क्या होगा, आप दूसरा स्टेप देखिए, लिक्विड से गैस बनेगा तो इसको हम लोग बोलेंगे बॉइलिंग या वेपोराइजेशन, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन बोलेंगे, लिखेंगे कि when liquid state converted into gaseous state, जब लिक्विड किसमें कन्वर्ट होता है, gas state, state, gaseous state में, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बॉइलिंग। और अब देखिए गैस से जब लिक्विड में आएँगे तो इसको हम लोग बोलेंगे कंडेंसेशन, ठीक है। और जब लिक्विड से सॉलिड में आएँगे इसको बोलेंगे फ्रीजिंग। देखिए बहुत आसान है कि जब सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो उसको बोलेंगे मेल्टिंग, ले-, लेकिन यहाँ पे एक चीज लिखना होगा, on heating, when solid converted into liquid state on heating, this process is known as melting. When liquid state converted into vapor state on heating, that process is called boiling. Uh, when gaseous state converted into liquid state on cooling, that process is known as condensation. And when liquid state converted into solid state on cooling, when liquid state converted into solid state on cooling, that process is known as freezing. ठीक है। और एक बात देखिए, सॉलिड है को हीट कराएँ, ये डायरेक्टली क्या बन जाता है, गैस। और जब इसको कूल कराएँगे, देखो सॉलिड, सॉलिड है, सॉलिड को हीट कराएँ, when solid directly converted into gaseous state, that process is known as sublimation. और जब इधर से इधर आ जाएगा, when gaseous state converted into solid state on cooling, that process is known as deposition.
ठीक है, इसको आपको याद रखना है। When solid state converted into gaseous state on heating, that process is called sublimation. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? सब्लिमेशन। और when gaseous state converted into solid state on cooling, that process is known as deposition. तो आपको मेल्टिंग समझ में आ गया। पहले क्या करना है, सॉलिड लिक्विड गैस लिखना है, एरो का साइन देना है, हीट कराना, मतलब कि जब सीधा जाएंगे तो हीट कराएंगे और जब बैक आएंगे तो कूल कराएंगे। सॉलिड से लिक्विड मेल्टिंग, लिक्विड से गैस बॉइलिंग, गैस से लिक्विड कंडेंसेशन, लिक्विड से सॉलिड फ्रीजिंग। एक बात और, ये तो आपको समझ में आ गया, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? तो बोलेंगे the temperature at which solid substance converted into solid substance converted into liquid state. ऐसा टेम्परेचर जिसपे solid state, solid solid convert किसमें करता है? लिक्विड में, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? बॉइलिंग, उसको बोलेंगे हम लोग मेल्टिंग। ठीक है, उसी तरह बॉइलिंग किसको बोलेंगे? जब लिक्विड किसमें कन्वर्ट करेगा? गैसियस स्टेट में। जिस टेम्परेचर पे लिक्विड क्या होगा, कन्वर्ट होगा गैसियस स्टेट में, उसको हम लोग बोलेंगे बॉइलिंग पॉइंट। और फ्रीजिंग पॉइंट, जिस टेम्परेचर पे लिक्विड फ्रीज होगा वो उसका फ्रीजिंग पॉइंट होगा। सिंपल सा बात है। मेल्टिंग पॉइंट किसको बोलेंगे? जिस टेम्परेचर पे सॉलिड क्या होगा, मेल्ट होगा। बॉइलिंग किसको बोलेंगे? जिस टेम्परेचर पे लिक्विड बॉयल करेगा। फ्रीजिंग किसको बोलेंगे? जिस टेम्परेचर पे लिक्विड फ्रीज होगा। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में आपको कुछ और न्यू चीज़ बताएंगे। Thank you.